हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आंवले का अचार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आंवले का अचार। यहाँ पर मेरे पास 250 ग्राम आंवला है, इसको मैंने धोकर साफ़ कर लिया है और इसमें इतना पानी डाल रही हूँ जिससे ये डूब जाए, इसमें पानी के अंदर रह जाए, पानी इनके ऊपर आ जाए। अब इसमें मैंने नमक डाला है, हल्दी डाला है, इससे अच्छा कलर आएगा। आप अगर इसका कुछ मुरब्बा बना रहे तब नमक ना डालें। अब इससे कलर अच्छा आएगा। ये जैसे जैसे इसके पीस फटने लगे हैं तो हमारा आंवला तैयार हो गया है। अब मैंने गैस बंद कर दिया है और इस पानी को मैं अलग निकाल लूँगी। ये देखिए, मैं यहाँ पर इस पानी को छान रही हूँ। हमारे आंवले अलग हो गए हैं, पानी अलग हो गया है और ये हम ठंडा कर लेंगे। तब तक हम मसाला बनाते हैं। यहाँ पर मैंने पहले एक चम्मच मेथी का हल्का दरदरा पीस लिया है। ये देखिए, अब इसमें मैं और मसाले डाल रही हूँ। ये मसाला हम ज़्यादा बारीक नहीं पीसेंगे, इसे थोड़ा मोटा ही रखेंगे। अब इसमें मैं एक चम्मच सरसों के दाने डाल रही हूँ, एक चम्मच सौंफ डाला है और आधा चम्मच मैं जीरा डाल रही हूँ। इसको भी हम पीस लेंगे। ये देखिए, ये मैंने ज़्यादा बारीक नहीं किया है, थोड़ा मोटा ही रखा है। अचार में मोटा ही मसाला ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ आंवले के बीज निकाल लिए हैं और यहाँ पर मैंने कुछ हरी मिर्चें भी ली हैं। ये मैंने सरसों का तेल लिया है, इसमें जैसे ही धुआँ निकलने लगता है तो मैंने अलग कर लिया है गैस बंद करके। इसे थोड़ा ठंडा करेंगे, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है और उसमें मसाले डाल देंगे। अगर धुआँ निकलते हुए तेल में ही डालेंगे तो हमारे मसाले जल जाएँगे और मसाला काला हो जाएगा, तो हमारे अचार का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। इससे हमारे अचार का जो रंग है काफ़ी अच्छा आएगा और ये हम मिक्स कर देंगे। धीरे धीरे हमारा तेल भी ठंडा होता जा रहा है। अब इसको जैसे ही ये तेल ठंडा हो जाएगा तो हम इस अचार में और हरी मिर्चों में मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो ये हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये मसाले डलने से हरी मिर्च का अचार और आंवले का दोनों एक साथ तैयार होंगे और ये जो मसालों के साथ हरी मिर्च काफ़ी अच्छी लगती है। अब हमने बॉईल किया था आंवले को, उस टाइम नमक कुछ डाला था, लेकिन अभी तक हमने मसालों में नमक नहीं डाला है। जैसे ही ये एकदम से ठंडे हो जाएंगे हमारा तेल और मसाले, ये तो हम इसमें बाद में नमक डालेंगे। अभी हम इसको इसमें मिक्स कर लेते हैं। ये हमारा अचार अभी खाने के लिए तैयार हो जाएगा। अब हम इसमें नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार। आप ज़्यादा कम जैसा खाते हैं वैसा नमक डाल सकते हैं। ये देखिए, मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। हमारे आंवले ज़्यादा नहीं हैं तो हमने अपने इन आंवलों के हिसाब से नमक डाला है। अब इसको हम अच्छे से सारा नमक मिक्स करेंगे और इसको हम एक कांच के जार में भर लेंगे। हमारा ये अचार ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे कांच के जार में भर रही हूँ। आप के पास कांच का ना हो तो प्लास्टिक के जार में भर सकते हैं, लेकिन ये है कि कांच के जार में अचार ज़्यादा सही रहता है।
और ये देखिए हमारा आंवले का अचार बनकर तैयार है। इसे अभी हम खा सकते हैं। अगर आपको आंवले का अचार लंबे समय तक रखना है, ख़राब ना हो जल्दी और ज़्यादा बना रहे, तो उसके लिए आप कच्चे आंवले को काट कर धूप में सुखाएं और उसमें ये सब मसाले डालकर, और जैसे मैंने तेल को हल्का धुआं निकलने लगता है उसके बाद ठंडा करके तेल भर के रखें, तो आपका अचार लंबे समय तक चलेगा, वो ख़राब नहीं होगा। और ये भी अचार आप अगर ठंडा करके जार में भर के फ्रिज में रखेंगे तो ये भी कुछ समय के लिए चल जाएगा, लेकिन इसको आपको बाहर नहीं रखना है क्योंकि ये इंस्टेंट आंवले का अचार बनकर तैयार हुआ है। आपको इसे फ्रिज में रखना है। ये भी टेस्टी है और लंबे समय तक के लिए रखने के लिए मैंने आपको बताई है। अब ये है कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, हमारी रेसिपी कैसी लगी, हमें ज़रूर बताइएगा। पसंद आने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।